आज बनाने जा रही हूँ कच्चे केले की कटलेट। तो बनाने के लिए दो कच्चे केले ली हूँ और एक आलू ली हूँ। पहले कच्चे केले और आलू को छोटे छोटे करके काट लेंगे। कढ़ाई में पानी चढ़ा देंगे बॉयल होने के लिए। हल्दी पाउडर और नमक डाल दें। केले और आलू को डालकर कवर ढककर पंद्रह मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे। यहाँ पे केले और आलू को बॉईल करके रखी हूँ। सूजी को कोटिंग करेंगे कटलेट बनाने के लिए। केले और आलू के छिलके निकाल देते हैं। आप हाथों की सहायता से मैश कर ले। मैशर के मदद से भी आप मैश कर सकते हैं। मसाले में जाएगा नमक स्वाद अनुसार लेंगे, अदरक लहसुन पेस्ट, गरम मसाले, काली मिर्च पाउडर और आमचूर पाउडर डाल देंगे। बारीक कटे हुए प्याज, धनिया पत्ता और हरी मिर्च डाल देते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले। हाथों की सहायता से गोल करके प्रेस कर लेते हैं। कटलेट के शेप में दे देते हैं। कटलेट को आपके मनपसंद के शेप में बना सकते हैं। एक तावा को चढ़ा लेते हैं, थोड़ा तेल डाल दे, सूजी को कोटिंग करके डाल दे। सारे कटलेट को डालकर पाँच मिनट के बाद पलट देंगे। आप कटलेट को डीप फ्राई भी कर सकते हैं। कटलेट के दोनों तरफ़ के साइड को अच्छे से सेक ले।
हमारे कच्चे केले की कटलेट तैयार है। आप सॉस या चटनी के साथ कटलेट को सर्व कर सकते हैं।